Hello friends, welcome once again to my YouTube channel. हम पढ़ रहे हैं JOURNAL ENTRIES, क्लास 11th का most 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 important chapter है। और इससे पहले हमने बेसिक्स पढ़े हैं जर्नल एंट्री के क्या चीज़ होती है, जर्नल एंट्री के टाइप्स होते हैं, तो अकाउंटिंग अकाउंट्स होते हैं कितने टाइप्स के होते हैं, TRADITIONAL APPROACH है ना, और मॉडर्न APPROACH। TRADITIONAL APPROACH पर मैंने अलग वीडियो बनाया है, ठीक, उसे डिटेल में बताया आपको। मॉडर्न APPROACH पर मैंने अलग वीडियो बनाया, उसमें मॉडर्न APPROACH के साथ साथ मैंने आपको एक जर्नल एंट्री का क्वेश्चन भी बनाया कि कैसे कैसे आपके पेपर में आ सकता है, ठीक है। आज हम करने जा रहे हैं TRADITIONAL APPROACH पर एक ऐसी जर्नल एंट्री क्वेश्चन जो कि आपके पेपर में पूछा जा सकता है, ठीक है, कि आप इसे इस तरीके से सॉल्व करो। कैसे करके बेटा, एक ट्रांजैक्शन दे रखा होगा, उसे हमें इस मेथड के थ्रू करना होगा। कैसे, चलो रीड करते हैं फिर देखते हैं। Analyze the following transactions, state nature of accounts। क्या चीज़ बेटा जो बताए, क्या चीज़ नेचर ऑफ अकाउंट बताए, ठीक, कि कैसा नेचर है। And the account that will be debited, जो अकाउंट है वो डेबिट होगा या फिर क्या होगा, क्रेडिट होगा, ठीक, क्रेडिट या डेबिट होगा। And as per the TRADITIONAL rule, जो TRADITIONAL APPROACH है उसके थ्रू क्या चीज़ होगी वो। अब जैसे ये हमें क्वेश्चंस दे रखा है, इसमें हमें क्या बताना है, इस क्वेश्चन के बेस पर हमें एक डायग्राम बनाना है बेटा, एनालाइज करना है। कैसे करके, देखो ट्रांजैक्शन का कॉलम बनाना है हमें, ठीक, उसके बाद हमें अकाउंट इन्वॉल्व, इसमें कौन-कौन से अकाउंट इन्वॉल्व है, nature of account, how it affects debit and credit, ये वाला हमें क्या करना है, इस फॉर्मेट को बनाना है जैसे कि हमने मॉडर्न APPROACH में भी बनाया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप बैक जा करके वीडियो देख सकते हैं, ठीक, सेम टू सेम फॉर्मेट बताया था। और अब हम क्या करेंगे, एक एक करके हम जर्नल ENTRIES को पढ़ेंगे और उसके क्या इफेक्ट पड़ेगा, इसमें कौन-कौन से अकाउंट्स इन्वॉल्व हैं, इसका नेचर क्या है, ये सब जानने से पहले हम क्या करते हैं बेटा, एक, एक बार गोल्डन रूल्स का क्या कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा सा यूज होगा उसका, ठीक है। गोल्डन, गोल्डन रूल्स, ठीक है बेटा, क्या थे, याद आया आपको? नहीं आया याद? अरे याद कर लो अब तो बच्चों, क्या थे? Debit what comes in, credit what goes out, आई बात समझ में? नहीं याद है बेटा, याद कर लो, हर बार बोलूँगा, हर वीडियो में बोलूँगा, गोल्डन रूल्स को याद कर लो। ये कौन सा नेचर है बेटा? ये है रियल, कौन सा है? Real account, real account nature है, ठीक है। और सेकंड क्या कहता है बेटा? सेकंड क्या कहता है बताओ? Debit is the receiver, credit is the giver. अब मुझे बताओ बेटा ये कौन सा रूल है? Debit is the receiver, credit is the giver, ये कौन सा रूल है बेटा बताओ? ये है आपका पर्सनल अकाउंट, ठीक है, पर्सनल अकाउंट। ये कौन सा है? Personal account. अब थर्ड कौन सा है आपका? थर्ड कौन सा है बेटा? Debit all losses and expenses, credit all incomes and incomes and profits, ठीक है, ये चीज़ होगी। Debit, debit all losses and expenses, credit all incomes and profits. ये कौन सा रूल हो गया बेटा हमारा? ये हो गया हमारा नॉमिनल। कौन सा हो गया बेटा हमारा? नॉमिनल अकाउंट, ठीक, कौन सा हो गया बेटा हमारा? नॉमिनल अकाउंट, ठीक है बेटा। ये क्या हो गया हमारे गोल्डन रूल्स हैं बेटा, इन्हें रट लो, रट लो, रट लो, बार बार कहूँगा रट लो। और ये कैसे भी हो सकते हैं, देखो बेटा इसे ऐसे भी कर सकते हैं, आपका टे-, आपके मतलब आसपास में जो भी है वो ऐसे करा रहा है, what comes in debit what goes out credit, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई कह रहा है debit what comes in credit what goes out, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ रहा है, व्हाट पहले भी आ सकता है, व्हाट बाद में भी आ सकता है, ठीक। ये सेम टू सेम बोलते हैं सब लोग, डेबिट इज द रिसीवर या रिसीवर इज द डेबिट और गिवर इज द क्रेडिट, इस तरीके से बोला जाए या इस तरीके से बोला जाए, दोनों का मतलब सेम है। All the losses and expenses are debit या debit all the losses and expenses, मतलब सेम है। Credit all the income and profits या profit and incomes all are credited, ये भी सेम है, बिल्कुल सेम मतलब है, बस इनका कहने के तरीके अलग हैं, पर इनकी क्या है, डेप्थ एकदम सेम है। तो आपको डेप्थ पर ध्यान देना है, कैसे बोलते हैं ये चीज़ आप अपने आप से ही बना लो, आपको जो बोलने में अच्छा लगे वैसा बना लो, ठीक है। आइए चलो अब करते हैं।
ये अभी काम आएगा इसलिए लिखा है। Dinesh started business with cash rupees five lakh. पाँच लाख लगा करके दिनेश ने क्या करा, एक बिजनेस स्टार्ट करा, ठीक है। और ये हम किससे कर रहे हैं, TRIDITIONAL APPROACH के थ्रू कर रहे हैं। अब बेटा देखो, आपको एक होमवर्क करना पड़ेगा, वो ये है कि आपको जो ट्रांजैक्शन दे रखा है फर्स्ट ये वाला, Dinesh started business with cash rupees five lakh, ये आपको क्या करना है, यहाँ पर उतारना है खुद, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे तो आप खुद उतारोगे इस, उसको ट्रांजैक्शन को, ठीक है। और पेपर में आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन उतार के आओगे, पर मैं नहीं उतार रहा हूँ, मैंने सिर्फ आपको समझा दिया कि ये फर्स्ट है, फर्स्ट का ट्रांजैक्शन यहाँ पर आना है, एज it is उतरेगा। ये चीज़ जो आपको क्वेश्चन में दे रखी है सब कुछ सेम रहेगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर करना स्टार्ट करना है। अब देखते हैं इसमें कौन कौन से अकाउंट्स इन्वॉल्व हैं। देखो बेटा, दिनेश ने क्या करा है, एक बिजनेस स्टार्ट किया है, किससे, कैश से, ठीक है बेटा। तो पहली बात तो कैश है इसमें, कैश हो गया हमारा क्या चीज़ बेटा, कैश, ठीक, ये हो गया हमारा कैश। दूसरा क्या है, जब मैंने अकाउंटिंग इक्वेशन बताया आपको, बार बार बताया, कैश और कैपिटल के साथ ही क्या करते हैं हम किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करते हैं। जितना कैश लगाते हैं उतनी हमारी क्या हो जाती है, कैपिटल हो जाती है। तो दूसरा हमारी क्या चीज़ होगी बेटा, कैपिटल। तो दो बिजनेस, दो अकाउंट्स हमारे कौन से इन्वॉल्व हो गए इसमें, कैश एंड कैपिटल, दो अकाउंट्स इन्वॉल्व हो गए, ठीक। अब इसका नेचर, कैश का नेचर कैसा होता है बेटा, कैश का नेचर कैसा होता है, कैश एक एसेट होता है, एसेट कैसा होता है, रियल, ठीक है, ये हो गया हमारा रियल, ठीक। कैपिटल, कैपिटल कैसा होता है बेटा हमारा, कैपिटल का नेचर हमेशा पर्सनल होता है, ठीक है बेटा, कैसा होता है, पर्सनल। दिनेश, दिनेश ने करा है ना ये पर्सनल, अब आपको समझ में आएगा, ठीक है, अभी समझ में आएगा। देखो ये जो है कैश, ये वाले आएगा इसमें डेबिट what comes in, क्या है हमारे पास, कैश आया, बिजनेस में क्या लाएगा बेटा, कैश आया, व्हाट क्या इफेक्ट आया, कम्स इन, यहाँ पर आ जाएगा कैश कम्स इन। कैश क्या हुआ हमारे बिजनेस में, आ गया। अब बेटा आया किसकी वजह से, credit is the giver, giver को क्या कर दो, क्रेडिट कर दो। गिवर कौन है, Dinesh, Dinesh is the giver, Dinesh is the giver, Dinesh is the giver. बेटा कौन है, दिनेश ने पैसा दिया है, कितना कैश दिया है, दिनेश ने कैश दिया, समझ में आया, दिनेश ने कैश दिया है। तो देखो डेबिट तो क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा, कितने से, फाइव लाख से। और क्रेडिट कौन हो जाएगा? दिनेश हो जाएगा। कितने से? फाइव लाख से। तो हमारी जर्नल एंट्री क्या बनेगी? जर्नल एंट्री बनेगी cash account debit to capital account. समझ में आ गया? Cash account debit to capital account. देखो कैश होता है हमारा रियल, कैपिटल होता है personal. Cash comes in, cash आया हमारे पास, Dinesh is the giver, Dinesh ने दिया, तो हमारे पास टोटल क्या हो गया? फाइव लाख की डेबिट हो गया, फाइव लाख के क्रेडिट हो गए। ये बात समझ में आ गई? चलो ठीक है, फिर इसके नीचे क्या कर दो, एक अंडरलाइन कर दो, कर दिया हमने। अब करते हैं ट्रांजैक्शन सेकंड। ट्रांजैक्शन सेकंड पढ़ो, देखो क्या बोल रहा है वो। वो बोल रहा है बेटा borrowed from Naresh, borrowed from Naresh rupees one lakh. हमने क्या, बोरो का मतलब होता है उधार लेना, किसी से हमने लोन ले लिया है ना, बोरो का मतलब लोन ले लेना, यहाँ पर बोरोड लोन ले लेना, ठीक है बेटा। तो हमने क्या करा है, सबसे पहले तो हमने आ, क्या करा, हमारे पास क्या आया, कैश आया, ठीक है बेटा। हमारे पास सबसे पहले क्या आया, कैश आया, ठीक, कैश आया हमारे पास सबसे पहले क्या आया बेटा, कैश आया, ठीक है। बोरोड फ्रॉम नरेश, नरेश से हमने क्या ले लिया, पैसे ले लिया, हमारे पास क्या आ गया, कैश आ गया, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या आई, loan from Naresh, loan from Naresh, Naresh से हमने लोन ही तो लिया बेटा, आई बात समझ में, नरेश से हमने क्या ले लिया, लोन ले लिया, इतनी बात समझ में आ गई। हमने बोरोड फ्रॉम, हमने उधार लिया उससे या लोन ले लिया उससे, किससे, नरेश से। कैश आ गया हमारे पास, कैश क्या कैसा होता है बेटा, रियल, ठीक है। और लोन क्या है हमारे पास, लोन जो है नरेश। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आ रही है कि पर्सनल क्या होता है, रियल क्या होता है, नॉमिनल क्या होता है, तो बेटा क्या करो, TIDITIONAL APPROACH में जा कर के क्या करो, TIDITIONAL APPROACH का मैंने क्या करा है, एक पूरा का पूरा वीडियो बना रखा है, उसमें सारी चीज़ मैंने क्लासीफाइड कर रखी है, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक। अब देखो इसमें नाम दे रखा है ना, नाम क्या होता है, पर्सनल अकाउंट, तो ये पर्सनल हो गया, क्या हो गया बेटा, ये पर्सनल हो गया, ठीक। लोन फ्रॉम नरेश पर्सनल हो गया, कैश रियल हो गया, ठीक है बेटा। कैश क्या हो रहा है हमारे पास आ रहा है, cash comes in, cash comes in, cash हमारे पास आ रहा है, देखो ये है cash comes in, real account में कैश कम्स इन। और किससे आ रहा है बेटा, पर्सनल अकाउंट, नाम क्या दे रखा है, कौन है giver, credit is the giver, देने वाला कौन है, Naresh, Naresh is the giver, ठीक है बेटा, नरेश इज द गिवर। अब देखो कितना आया कैश हमारे पास, कितना आया बेटा, what comes in debit, debit होगा ना, what comes in debit, cash हमारे पास आया, कैश क्या है, रियल, रियल क्या होगा बेटा, what comes in debit, कितने का आया, लोन हमने कितने का लिया है, एक लाख का, कितने का लिया बेटा? एक लाख का। किसने दिया? नरेश ने दिया। कितने का? एक लाख का। आगे इतनी बात समझ में आ गई? देखो लोन लिया हमने, किसमें लिया? कैश में लिया। किससे लिया बेटा हमने? नरेश से लिया। कैश रियल होता है और जहाँ नाम जुड़ जाए वो पर्सनल होता है, ठीक है, या रिप्रेजेंटेटिव, किसी के भी नाम को रिप्रेजेंट कर दो वो भी पर्सनल हो जाएगा। Cash comes in, comes in, what comes in debit, क्या आ रहा है हमारे पास? कैश आ रहा है, cash comes in. Naresh is the giver, Naresh क्या है बेटा? गिवर है, ठीक। तो comes in, what comes in debit, तो डेबिट कर दिया हमने, और क्रेडिट इज द गिवर, तो हमने क्रेडिट कर दिया। ये रूल्स भी इस TIDITIONAL APPROACH के साथ क्या हो रहे हैं, अप्लाई हो रहे हैं, इसीलिए मैं आपको ये चीज़ मैंने पहले लिखा दी थी, ठीक है। अब थर्ड देखो, थर्ड पढ़ो बेटा, थर्ड क्या है? Purchased furniture for cash rupees twenty thousand. अब क्या कर लिया हमने? परचेज कर लिया बेटा। क्या चीज़? फर्नीचर। परचेज क्या है, क्या चीज़? फर्नीचर। तो हमारे पास एक तो फर्नीचर आ गया, फर्नीचर, ठीक है बेटा। परचेज फर्नीचर फॉर कैश दे रखा है क्या? यस, कैश दे रखा है ना। तो हमारे पास से क्या चला गया? कैश चला गया, ठीक है। परचेज्ड फर्नीचर, फर्नीचर क्या है? एक बेटा रियल अकाउंट है, मतलब एसेट्स है। कैश क्या है? कैश भी रियल है, ठीक। ये भी एसेट्स है, ये भी एसेट्स है। और ये क्या हो रहा है? फर्नीचर हमारे पास से आ रहा है, what comes in, comes in, ठीक है, फर्नीचर कम्स इन, फर्नीचर हमारे पास आ रहा है, furniture comes in and credit. ये क्या हो रहा है? हमारे पास से जा रहा है, क्या हो रहा है? क्रेडिट व्हाट गोज आउट, हमारे पास से क्या जा रहा है बेटा? कैश जा रहा है, कैश इज क्रेडिट। कैश क्या हो रहा है बेटा? गोज आउट जो हो रहा है हमारे पास, cash is going, cash is going, cash हमारे पास से क्या कर रहा है? जा रहा है। हमारे पास से कैश जा रहा है, हमारे पास क्या आ रहा है बेटा? हमारे पास फर्नीचर आ रहा है, ठीक है। तो फर्नीचर भी रियल है, कैश भी रियल है, फर्नीचर आ रहा है, कैश जा रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? What comes in debit, furniture हमारे पास कितने का है बेटा? ट्वेंटी थाउजेंड का, और हमारे पास से ट्वेंटी थाउजेंड का क्या चला गया? कैश चला गया। आगे इतनी बात समझ में, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट फोर्थ, फोर्थ की दिया है purchased furniture from Delhi sofa, a Delhi sofa for rupees forty thousand. अब देखो हमने परचेज किया है किससे? दिल्ली सोफा से। क्या चीज़ किया बेटा? Purchase furniture. हमारे पास फर्नीचर तो आ गया, ये बात तो सही है, हमारे पास फर्नीचर तो आ गया। देखो फर्नीचर तो हमारे पास आ गया, ठीक है, लेकिन इस बार हमने कैश नहीं दिया है। देखो पिछली वाली में हमने कैश दिया था, लेकिन इस वाली में हमने कैश नहीं दिया। अब मुझे कैसे मालूम पता, मुझे कैसे मालूम चला कि मैंने कैश नहीं दिया? क्योंकि बेटा यहाँ पर बेचने वाले का नाम दे रखा है दिल्ली सोफ़ा, ठीक है। अगर वहाँ पर नाम दे रखा हो किसी भी बेचने वाली कंपनी का या किसी भी बेचने वाले और किसी भी शॉप का नेम दे रखा हो और कैश ना दे रखा हो, तो हम हमेशा समझते हैं हमने किस पर ख़रीदा है, क्रेडिट पर ख़रीदा है, ठीक है। समझ में आ गई इतनी बात। अगर हमें कैश दे रखा है तो ही हम मानेंगे कि हमने कोई चीज़ कैश पर ख़रीदी है, और अगर आपको कैश नहीं दे रखा है तो हम मान के चलेंगे हमने किस में ख़रीदी है बेटा, क्रेडिट पर ख़रीदी है। जैसे देखो परचेज्ड फर्नीचर फॉर कैश, यहाँ पर वर्ड यूज़ किया था ना बेटा, कैश, ठीक है। अगर कैश में ख़रीदा है तो वो देगा आपको कि कैश में ख़रीदा और कैश में नहीं ख़रीदा है तो नेम दे रखा हुआ, और कहीं कहीं पर आपको कैश भी दे रखा होगा और नेम भी दे रखा होगा। जैसे अगर यहाँ पर हुआ तो मैं बताऊंगा, जैसे इसमें नहीं दे रखा आपको, ठीक है, आगे चल के होगा मैं आपको बताऊंगा कैसे करके। देखो ऐसे ही दे रखा होगा, purchased furniture from Delhi sofa for cash rupees forty thousand. अगर यहाँ पर कैश भी जोड़ देते ना तो दिल्ली सोफा को हमें इग्नोर मानना पड़ता क्योंकि उसमें क्या वर्ड यूज हो गया, कैश। लेकिन इसमें नहीं हुआ है ना, तो इसमें हमने क्रेडिट पर खरीद ली। पहली बात हमने खरीदा क्या, फर्नीचर। किससे खरीदा बेटा, दिल्ली सोफा, दिल्ली सोफा, ठीक है बेटा। फर्नीचर क्या होता है हमारा, रियल अकाउंट, ठीक। दिल्ली सोफा क्या है हमारा, पर्सनल अकाउंट। अब ये रियल अकाउंट पर्सनल अकाउंट क्या चीज़ है बेटा, ये आप क्या करोगे, TIDITIONAL APPROACH की मैंने एक वीडियो बना रही है उसमें जाके देखना, ठीक है, अलग से बनाई है एक। अब रियल अकाउंट हो गया, दिल्ली सोफा हो गया, ठीक है। फर्नीचर क्या हो रहा है, furniture comes in, furniture comes in, ठीक है। Delhi sofa, Delhi sofa is the creditor, जो दे रहा है हमें creditor. Delhi sofa is the giver, Delhi sofa is the giver, जो हमें दे रहा है, ठीक है। अब जो हमारे पास आया है वो डेबिट हो जाएगा कितना, रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड का, और जो हमें दे रहा है वो क्रेडिट हो जाएगा कितने का, रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड का। बस, बहुत सिंपल, आसान एकदम, ठीक है। अब करते हैं, अब इसके नीचे अंडरलाइन कर दो, फिर फिफ्थ करते हैं, ठीक है बेटा। फिफ्थ करो, देखो sold goods for cash, cash to Varun और रुपीज़ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। आ, ये है, देखो बेटा, इनमें हम परचेज कर रहे थे, ठीक, अब हम सोल्ड कर रहे हैं। अभी तक हम चीज़ खरीद रहे थे, अब हम चीज़ बेच रहे हैं, ठीक है। जब बेच रहे हैं तो जाहिर सी बात है हमें प्रॉफिट होगा, ठीक है बेटा। अब हमने क्या कर दिया, सोल्ड कर दिया। क्या चीज़ सोल्ड कर दिया बेटा, सोल्ड गुड्स फॉर कैश। हमने क्या करा बेटा, सोल्ड किया है किस चीज़ के लिए, कैश के लिए, ठीक है। कैश में क्या कर दिया हमने, सोल्ड कर दिया। देखो दिखाई दे रहा है, सोल्ड कर दिया है ना, तो हमारे पास एक तो कैश आया, ठीक, कैश आएगा या नहीं आएगा? अगर मैं ये मार्कर है, ये मार्कर अगर मैं किसी को देता हूँ, मान लो ये मार्कर की कीमत है पच्चीस रुपये, मैं किसी को देता हूँ तो वो मुझे पच्चीस रुपये देगा या नहीं देगा? तो उसने मुझे सेल, मैंने उसे सेल्स कर दिया, उसने मुझे कैश दे दिया। ऐसे ही देखो हमने क्या करा, सेल करा है, क्या मिल गया हमें, कैश मिल गया। क्या चीज़ करा बेटा हमने, गुड्स सेल किया है। क्या चीज़ किया है, नाम नहीं दे रखा ना सेल्स, तो गुड्स सेल्स किया है। और गुड्स ना लिख करके हम क्या लिखते हैं, सोल्ड की जगह सोल्ड भी नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे बेटा, सेल्स लिखेंगे। क्या लिखेंगे, सेल्स लिखेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे बेटा, सेल्स लिखेंगे, ठीक। ये इनके आ, क्या होते हैं, नेचर होते हैं, नेचर होते हैं। जैसे परचेज का क्या होता है, डेबिट होता है, सेल्स क्या होती है, हमेशा क्रेडिट होगी, ठीक है। ये इनका नेचर है, ठीक, नेचर ऑफ the account होता है। कैश क्या होता है हमारा, रियल, ठीक है। और सेल्स कैसी होती है हमारी, नॉमिनल। अब ये क्या आ गया भाई, आप लोग तो यही सोचोगे ना, नॉमिनल, नॉमिनल भी हमारा होता है। देखो हमने ये केस भी लिखा हुआ है नॉमिनल। अगर हमें प्रॉफिट हो रहा है, इनकम हो रही है तो ये क्रेडिट हो जाएगा, और अगर हमें लॉस हो रहा है, डेबिट हो रहा है, तो वो हमारे क्या हो जाएंगे, वो डेबिट हो जाएंगे, लॉसेज एंड एक्सपेंसेस, ठीक है बेटा। कैश क्या होता है, रियल। कैश क्या होता है, रियल अकाउंट। सेल्स क्या होता है, नॉमिनल अकाउंट। कैश क्या हो रहा है बेटा हमारा, बढ़ रहा है, ठीक है, हमारे पास आ रहा है, comes in, cash comes in. Sales क्या हो रही है बेटा, सेल्स क्या हो रही है, सेल्स क्या हो रही है हमारी, सेल्स हमसे जा रही है, मतलब चीज़ें हमसे जा रही है, ठीक है, सेल्स, ठीक। ये क्या हो रहा है, क्रेडिट। सेल्स क्या हो रही है हमारी, क्रेडिट हो रही है, ठीक है बेटा। इसके बदले हमारे पास से क्या हो रहा है, गुड्स is going, goods जा रहे हैं हमारे पास से, ठीक है, दिखाई दे रहा है ना, ये देखो। और आपको क्या करना है इसे अभी बता, ये आपको क्या करना है बेटा, ये फर्स्ट की जगह क्या करना है आपको, ये सारी चीज़ें भी लिखनी है, ठीक है। और ये क्या करना है, ये, ये क्या करना है आपको, ये first transaction, second transaction, third transaction, fourth transaction, fifth transaction आपको बेटा एज it is कर लेना, ठीक है, ठीक। अब देखो रियल केस, कैश क्या हो रहा है हमारे पास, कैश कम्स इन, कैश आ रहा है हमारे पास से। सेल्स क्या है, एक हमारी इनकम है ना, है नहीं है, सेल्स हमारी इनकम ही तो हुई। Sales is an, sales is a, sales is an income, income. देखो यह है credit all the incomes and ex profits. Income हो रही है ना हमारी, सेल्स क्या है, रिवेन्यू, रिवेन्यू के थ्रू हमारे पास क्या आ रही है, इनकम आ रही है, ठीक है। तो nominal sales in and income, तो ठीक है। अब कैश क्या हो गया, कम्स इन, कैश कितना आया बेटा हमारे पास, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का, ठीक है। और सेल्स बेच, सेल्स करके बेटा हमारा प्रॉफिट कितना हुआ, प्रॉफिट हुआ हमारे कितना, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, ठीक, ये चीज़ होगी हमारी। अब देखो दूसरा इसे करने का मेथड क्या है, दूसरा ये है what comes in debit. हमारे पास कितने आ गया, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का क्या आ गया बेटा हमारा, कैश आ गया। What goes out credit, goes out credit का मतलब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की हमारे पास से क्या चलेगी, सेल्स चलेगी, मतलब गुड्स चला गया। देखो जब हम पचास, ये है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का किसी ने हमें कैश दिया, ठीक, तो हमने उसे गुड्स भी तो दे दिए बेटा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के, तो वो हमारे पास से गुड्स भी ले गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी हो सकता है what comes in debit what goes out credit, ठीक है। लेकिन इसमें हमें प्रॉफिट भी तो हो रहा होगा, तो हम इनकम वाली चीज़ को इसमें इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक। ये हो गया तुम्हारा। अब, अब कौन सा बचा बेटा, sixth, purchase goods from Mahesh for rupees thirty thousand, ठीक है बेटा। हमने परचेज किए हैं किससे, महेश से। अब देखो इसमें लिखा हुआ purchase goods from Mahesh for rupees thirty thousand, इसमें कहीं नहीं लिखा है कि हमने कैश में लिए हैं, ठीक है। हमने क्या करा, उधारी पर खरीदे हैं। अब देखो बेटा इसमें सिक्स्थ, एक तो है परचेज्ड, परचेज्ड मैंने अभी बताया था सेल्स का, सेल्स का नेचर बेटा हमेशा कैसा होता है क्रेडिट, और परचेज का नेचर कैसा होता है डेबिट, ठीक है। ये हमेशा डेबिट होगा, याद रखना, फर्स्ट वीडियो से बता रहा हूँ। सेल्स जब भी आएगी आपको क्रेडिट करनी है और परचेज जब भी आएगी आपको डेबिट करनी है, ठीक है। बिना सोचे समझे बस परचेज जहाँ आ जाए ना वहाँ डेबिट कर दो, ठीक। परचेज हमारी डेबिट होगी। अब देखो परचेज गुड्स फ्रॉम महेश, हमने किससे खरीदे बेटा, महेश से। क्या हम पैसे दे करके आए? नहीं दे करके आए, हमने तो महेश से खरीदे, महेश आ गया हमारे पास, ठीक है। अब ये क्या होता है, परचेज क्या होती है बेटा, नॉमिनल, नॉमिनल होती है। और महेश क्या है बेटा, पर्सनल। क्या है बेटा महेश, पर्सनल, ठीक है। और नॉमिनल क्या है बेटा, ये है जैसे सेल्स is an income, ये हमारी नॉमिनल क्या है बेटा, nominal what comes in, purchase comes in, purchase comes in. और इसे दूसरी तरीके से कैसे लिख सकते हैं, दूसरे तरीके से purchase is an, purchase is an expense, ये और हमारा क्या है, एक एक्सपेंस भी तो है। तो हम ये परचेज के जो नॉमिनल केस है ना बेटा, इसे दो तरीके से करेंगे। एक परचेज कम्स इन, एक तो हमारे पास सामान आ गया, गुड्स आ गए, ठीक है, हम चीज़ें लेकर के आए। दूसरा हमारे पास क्या हो गया, हमारी परचेज क्या है, एक एक्सपेंस होती है, हमारा क्या हो, खर्चा भी तो हो गया। ऐसे ही हम इसमें क्या कर सकते हैं, देखो जो सेल्स वाली है ना बेटा, अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं cash comes in, sales is an income, ये कैसे कर दिया, तो देखो हम ऐसे भी लिख सकते हैं कैश कम्स इन और सेल्स गोज आउट, sales goes out, ठीक, ये वाला केस चल जाएगा इसमें। क्रेडिट what comes in, ये cash what comes in, credit what goes out. हमारे पास से सेल्स क्या हुई, चली गई, तभी हमने क्या करा है, सेल्स को क्रेडिट किया, ठीक है। परचेज हमारी आई है तो हमने डेबिट करा, और परचेज हमारा क्या है, एक एक्सपेंस है, इसलिए भी हम क्या कर रहे हैं, इसको डेबिट कर रहे हैं, ठीक। और ये क्या है, पर्सनल, महेश क्या है बेटा, पर्सनल अकाउंट है, ठीक है। और ये क्या है, क्रेडिट इज द गिवर, ये वाला रूल चल जाएगा, क्रेडिट इज द गिवर. महेश ने तो हमें दिया है ना, तो इसे पर्सनल को ना मैं थोड़ा नीचे लिख देता हूँ, पर्सनल, थोड़ा और साफ से इससे आपको दिख जाए, पर्सनल, ठीक है। पर्सनल अकाउंट क्या, credit, Mahesh is the giver, Mahesh is the, Mahesh is the giver. आई बात समझ में बेटा, महेश इज द गिवर. तो परचेज हमने कितने की किया है, रुपीज़ थर्टी थाउजेंड की, ठीक। और गिवर कितने, महेश ने हमें कितने के सामान दिया है, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, ठीक है। तो ये होता है हमारा, इसके साथ क्या होता है, इस क्वेश्चन की एंडिंग हो जाती है यहाँ पर, ठीक। छः केस करें हमने इसके, with golden rules and with the traditional approach method के। और हाँ बेटा याद रखना, आपको ये ट्रांजैक्शंस यहाँ पर लिखने हैं, जैसे कि एज इट इज़ मैंने फर्स्ट यहाँ लिखा है, जो फर्स्ट वाला है ना वो आपको यहाँ पर उतार देना है, एज इट इज़ उतारना है, सेकंड वाला भी उतारना है, थर्ड भी उतारना है, फोर्थ भी उतारना है। पेपर में आपको ऐसे ही करके आने हैं। अगर क्वेश्चन ऐसे दे रखा है और आप ऐसे कराओगे वन टू थ्री डाल के तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, ऐसे करके क्वेश्चन आएंगे। आपको ये वाली same transaction, Dinesh started business with cash rupees five lakh, ये चीज़ यहाँ पर लिखनी है। उसके बाद में ये करना है cash capital real personal, cash comes in, Dinesh is the giver, five lakh five lakh, ठीक है। समझ में आ गया, आपको ऐसे करना है, ऐसे नहीं करना है वन टू थ्री डाल करके, ठीक है। अब देखो ये क्या होता है आपका, ये क्वेश्चन यहाँ पर फिनिश होता है बेटा। इसके साथ ट्रेडिशनल अप्रोच का भी क्या होता है, ट्रेडिशनल अप्रोच भी यहाँ पर फिनिश होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट न्यू, अ, मेथड के साथ मिलेंगे और देखते हैं क्या लेकर के आते हैं। तब तक आप ट्रेडिशनल मेथड की, मॉडर्न मेथड की और इन दोनों के मैंने जो, अ, जर्नल एंट्रीज कराई उनकी क्या करना, प्रैक्टिस करना। और मैं आपको, अ, नेक्स्ट वीडियो मिलूंगा नेक्स्ट मेथड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।